तो भाई मीशो ने तो अपनी सेल दो दिन पहले ही लाइव कर दी थी, बट अमेज़ॉन और Flipkart ने अभी अपनी सेल लाइव करी है। आप देख सकते हैं बायर पोर्टल पर, और ऑब्वियसली आपने सेलर पोर्टल पर भी देख लिया होगा जिस तरीके से सेल आ रही है उस तरीके से आप अपनी से ऑब्वियसली सेल लाइव हो चुकी है आज से। बट अभी भी बहुत सारे सेलर्स मेरे को बोलते हैं सर अभी ज़ीरो ऑर्डर हैं या फिर उतने ही ऑर्डर्स आ रखे हैं जितने ऑर्डर हमारे नॉर्मल डेज में आ, आते थे। बट आज की वीडियो में दस पॉइंट्स ऐसे बताने वाला हूं, वो मैंने नोट डाउन करके लिखे हुए हैं कि क्यों आपकी सेल नहीं आ रही है सेल सीजन में भी। ये दस चीज़ें चेक कर लेना, दस सेटिंग्स में बताने वाला हूँ। तो दस चेक पॉइंट्स हैं, ये दस चेक पॉइंट्स आप चेक कर लो, आपकी सेल डेफिनेटली बढ़ जाएगी। अगर नहीं बढ़ रही है तो क्या सोल्यूशन है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करता हूं। Welcome to Rishi ecommerce, I am Rishi. और हाँ, इंस्टाग्राम पे मैंने एक पोल डाल रखा है, वो पोल आप जरूर देख लेना। उस पोल में मैंने पूछा है कि क्या, जैसे मैंने मीशो सेलर्स के लिए ऑफर निकाले थे, क्या आप चाहते हो कि Flipkart और अमेजॉन सेलर्स के लिए भी मैं कुछ ऑफर लेकर आऊं? अगर आप इस पे येस बोलोगे तो डेफिनेटली मैं लेके आऊंगा। आपको जस्ट क्या करना है, इंस्टाग्राम की स्टोरी पर यहाँ पर एक पोल डाला है मैंने, ये पोल पे येस और नो आपको कर देना है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है ये आप ज़रूर कर लेना, तभी मैं आप लोगों के लिए Flipkart और अमेजॉन सेलर्स के लिए ऑफर लेके आऊँगा अपनी सर्विसेज के लिए। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। और मैंने यहाँ पर एक Flipkart का जो सेलर पोर्टल है वो ऑन कर लिया है। तो चलिए वन बाय वन मैं बताता हूँ। तो देखिए सबसे पहले <clears throat> सॉरी सबसे पहले आप अपनी लिस्टिंग की विजिबिलिटी को चेक करो। देखिए आप अपनी वन बाय वन अपनी लिस्टिंग्स को यहाँ से, मतलब जो एटलीस्ट टॉप सेलिंग है उनकी आप विजिबिलिटी को चेक करो, चाहे वो अमेजॉन पर हो चाहे वो Flipkart पर हो। होता क्या है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि ठीक है सेल आएगी, बट हम देखते हैं कि बहुत सारे हमारे लिस्टिंग्स हैं जो या तो नॉन डिलीवरेबल हो रहे हैं या आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहे हैं। तो आप दो तीन यहाँ पर पिन कोड्स चेक कर सकते हैं इंडिया के अलग अलग कोने से, और चेक करिए कि आपकी लिस्टिंग्स क्या हर जगह विजिबल हो रही है या नहीं हो रही है। तो पहला आपको क्या करना है, check your listings status in all location. सारी लोकेशन पे आप अपनी लिस्टिंग स्टेटस चेक करो, सारा वेरीफाई करो कि लिस्टिंग मेरी लाइव है, लिस्टिंग मेरी प्रॉपरली चल रही है, और अगर चल रही है तभी आपको सेल मिलने वाली है। ठीक है, चलिए दूसरा पॉइंट मैं आपको बता देता हूं। दूसरा पॉइंट यहां पर है मेक द डिलीवरी फ्री। देखिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि डिलीवरी आप हमेशा फ्री रखो, चाहे आप प्रोडक्ट प्राइस में उसको ऐड कर दो। तो आप चेक करिए कि क्या अमेजॉन पर या Flipkart पर आपकी जो लिस्टिंग शो हो रही है, क्या वो फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवरी हो रही है या नहीं हो रही, इसको आप जरूर चेक कर लेना। ये है दूसरा चेक पॉइंट। तीसरा चेक पॉइंट क्या है, चेक योर अकाउंट स्टेटस। बहुत सारे सेलर्स अपने अकाउंट को खोल के बैठते हैं, उनको पता ही नहीं है भाई अकाउंट कहीं पता चले अकाउंट होल्ड हो रखा है, ब्लॉक हो रखा है। और बहुत सारे सेलर्स का अकाउंट इस टाइम पे जो है Flipkart और अमेजॉन होल्ड पे करता है। तो अमेजॉन के अकाउंट हेल्थ आप चेक कर लो और Flipkart पर भी आप अपना अकाउंट स्टेटस जो है मैनेज प्रोफाइल से चेक कर सकते हो, ठीक है। इसमें आ जाते हैं हम फोर्थ पॉइंट में। फोर्थ पॉइंट में आपको क्या करना है, चेक योर स्टॉक। कई बार क्या हो जाता है, हमने स्टॉक डाल रखा है या हम भूल गए हैं, या सेल के टाइम पे मान के चलिए 10 सेल आ गई एक ही प्रोडक्ट की, उसका जो स्टॉक है वो ख़त्म हो जाता है, तो आपको यहाँ पर स्टॉक भी अपना चेक कर लेना है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर पांचवें पॉइंट पे, तो है चेक प्रमोशन ऑप्टेड लिस्टिंग। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको क्या करना है, देखिए अमेजोन पे अगर आपने सेल में पार्टिसिपेट किया होगा तो वहाँ पे कुछ ज़्यादा नहीं करना है, आपको डील और अपना क्या कहते हैं डील हो गया और आपका कूपन्स, ये दोनों चीज़ें आपको लाइव रखनी है और एड्स भी आपको ज़रूर चलाना है। इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, चाहे आप लो बजट में चलाएं। तो आप चेक करिए अमेजोन पे आपने ये चीज़ें प्रॉपर डाली हैं या नहीं डाली हैं। Flipkart पर अगर आपने ऑफर में ऑप्ट इन किया है तो आप एक बार जाके अपने ऑफर्स में यहाँ पर Flipkart प्रमोशन में जाके ऑप्टेड लिस्टिंग जो आपने ऑप्ट कर रखी है उस पर आप जा सकते हैं। मैं एक बार ऑप्टेड लिस्ट चला जाता हूँ, योर ऑफर्स में मैं यहाँ पे चले जाता हूँ, ऑप्टेड में मैं चला जाता हूँ और जिस जिस पर भी यहाँ पर ऑनगोइंग लिखा हुआ है, स्पेशली बीबीडी वाले जो ऑफर्स आपने पार्टिसिपेट करे थे, जैसे मान के चलिए मैं एग्जांपल के लिए ये वाला लेके चलता हूँ, तो इसमें आप ऑफर डिटेल में आइए। ऑफर डिटेल में आने के बाद यहाँ पे डाउनलोड ऑप्टेड इन लिस्टिंग्स पे चेक करिए और लिस्टिंग इनको आप ओपन करके देखिए कि आपने कितनी लिस्टिंग्स पर डिस्काउंट एक्चुअल में दे रखा है। कई बार हम डिस्काउंट तो दे देते हैं बट यहाँ पर लिस्टिंग काउंट बहुत कम रहता है, या तो एक ही पे रहता है या तो दो ही पे रहता है। तो आप ये चेक कर लीजिए कि ऑप्टेड इन लिस्टिंग में आपकी कितनी लिस्टिंग्स आ रही हैं। अगर सारी लिस्टिंग्स आ रही हैं ऑलमोस्ट तो सही है, अगर एक दो ही लिस्टिंग आ रही है तो आप बाकी लिस्टिंग्स पर भी प्रमोशन लाइव कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका आप ज़रूर चेक कर लेना। नेक्स्ट है सिक्स नंबर पे चेक योर एड्स। आप अपने एड्स चेक कर लो, क्या पता आपका एड लाइव ही ना हुआ हो। कई बार एड लाइव नहीं होता है, या हो सकता है आपका एड जल्दी खत्म हो गया हो अगर आपने गलत तरीके से चलाया है। तो एड्स की वीडियोस मैंने बनाई है, वो ज़रूर जाके चेक कर लेना और एड्स का अपना स्टेटस देख लेना एक बार। उसके बाद सेवेंथ नंबर पर है डू मोर लिस्टिंग्स नाउ. अभी विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, अभी इस टाइम पे आप जितनी ज़्यादा लिस्टिंग्स करोगे उनके विजिबल विजिबल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि करोड़ों कस्टमर्स अभी के टाइम पे यहाँ पर Flipkart और अमेजॉन खोलकर बैठे हो। आप भी ऑब्वियसली एज अ कस्टमर आपने देखा ही होगा, एज अ कस्टमर आप शॉपिंग कर ही रहे होंगे। क्या क्या शॉप कर रहे हो आप मुझे कमेंट में बता दो। बाकी आप अपनी कैटेगरी मुझे जरूर कमेंट में ड्रॉप कर देना, मैं और जब भी आप बोलोगे सेल इतनी आ रही इतनी आ रही, बाकी आप कैटेगरी उसमें ज़रूर मेंशन कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपने क्या करना है, plan the for the next sale. अब देखिए सारी कोशिश करने के बाद भी हो सकता है अमेजॉन Flipkart पर आपको अभी के टाइम पे ऑर्डर्स नहीं मिल रहे हैं, तो उदास होने की यहाँ पर ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद दिवाली सेल बहुत बड़ी, दिवाली दशहरा की सेल बहुत बड़ी आने वाली है, उसकी आप प्लानिंग करिए। उसका आपने मैंने सेल कैलेंडर भी बना रखा था और ऑब्वियसली इस सेल के लगभग 15-20 दिन बाद वो सेल भी आ जाएगी, तो उसकी प्लानिंग के लिए आपके पास 15-20 दिन है, उसकी प्लानिंग्स आप करिए। सेल प्लानिंग्स का मेरा जो लाइव सेशन है वो ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आ जाते हैं हम नाइन्थ पॉइंट पे, वो है डोंट एक्सपेक्ट अ मिरेकल।
ये पॉइंट इम्प्रूव में डालना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। क्यों? क्योंकि बहुत सारे सेलर्स सिर्फ यहाँ पर एक मिरेकल के तलाश में, मतलब चमत्कार की तलाश में है कि भाई पता नहीं सेल में क्या हो जाएगा, ऐसा मेरे अभी जीरो ऑर्डर है और 500 ऑर्डर आ जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं होता, मिरेकल बिल्कुल भी नहीं होगा। आपके लिस्टिंग की प्राइसिंग सही है, आपने सेल्स वगैरह में डाल रखा है, आपने डिस्काउंट्स उस पर दे रखे हैं, आपने एड्स चला रखा है, आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी है, उसमें कैटलॉग सही है, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। आज भी बायर वही देखेगा, ऐसा नहीं है कि आज बायर जैसे तैसे कैसी भी शॉपिंग कर देगा। तो इसका आपको ध्यान रखना है कि इस टाइम पर आपको अपने लिस्टिंग्स जो है उस पर मिरेकल एक्सपेक्ट नहीं करना है। जो ऑर्डर्स हैं आपके वो तो आएंगे आएंगे, उसमें 10, 15, 20 या कई बार डबल ट्रिपल भी हो सकते हैं, बट यहाँ पे कोई चमत्कार की आप उम्मीद मत रखिए। तो इसको आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। और हाँ, फाइनल पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको बताने से पहले वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये सिर्फ शॉर्ट वीडियो थी उन लोगों के लिए जिनकी सेल नहीं आ रही है इस टाइम पर भी, या जीरो ऑर्डर्स आ रहे हैं, स्पेशली नए सेलर्स, ठीक है, और पुराने भी हैं, सेल नहीं बढ़ी है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फाइनल पॉइंट है, show your account to our team for free. अब आप क्या कर सकते हो, अगर इसके बावजूद भी कुछ नहीं मिल रहा, आपको समझ नहीं आ रहा है, तो मेरी टीम का नंबर फर्स्ट कमेंट पर, फर्स्ट कमेंट पर है। आपको क्या करना है, उनमें से जो भी डिपार्टमेंट आपका है, मतलब Flipkart, Amazon, Meesho, उनका सेपरेट नंबर मैंने डाल रखा है, उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और अपना अकाउंट चेक करवा सकते हैं। ऑब्वियसली आज संडे है तो हो सकता है टीम उतनी एक्टिव नहीं है, आप व्हाट्सएप डालिए, कॉल पे बात हो सकता है आज नहीं हो, बाकी कल बात हो जाएगी, कल मंडे है। आप व्हाट्सएप डालिए उनको और अपना इशू बताइए, हो सकता है वो आपका आज में ही सॉल्व कर दें। बाकी आज अगर आप चाहते हो आज के आज में आपको सोल्यूशन चाहिए तो मैं यहाँ पर एक नंबर दे देता हूँ, ये मेरे सेल्स टीम का है, डायरेक्टली आप उनको कॉन्टैक्ट करके अपना अकाउंट शो कर सकते हैं। तो ये नंबर है eight nine seven nine zero eight zero eight five six, ये नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मिस्टर उमेश जी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप डायरेक्टली इनको अपना अकाउंट दिखाइए कि सर मेरे अकाउंट पे देखिए सेल क्यों नहीं आ रही है, वो डिपार्टमेंट वाइज आपकी बात करा देंगे जितना पॉसिबल हो पाएगा। संडे है तो आप ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, बट कल मंडे में आपको सारा लाइव मिल जाएगा। सो इस नंबर को आप सेव कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है ऑब्वियसली, ये मत सोचिए कि उसका पेमेंट हम लोग लेंगे। बाकी अगेन मैं लास्ट में एक ही चीज़ बोलूँगा, इंस्टाग्राम पे जाओ, वहाँ पे स्टोरी पे अपना ओपिनियन मुझे ज़रूर दे देना आप लोग। चलिए, ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी, हेल्पफुल कमेंट ज़रूर कर देना और इस इन पॉइंट्स, चेक पॉइंट्स को क्लियर करने के बाद ऑब्वियसली आपकी सेल आनी शुरू हो जाएगी। Till then, thank you very much, keep selling online.